अब हमारे पास जो एक दर्शन आता है जो बिल्कुल ही ऐसा दर्शन है जिसको हम पूर्ण रूप से नास्तिक कह सकते हैं, वो है चार्वाक का दर्शन। चार्वाक का जो है उसको हम कहते हैं लोकायत। लोकायत का मतलब जो इसी वर्ल्ड तक सीमित है, और उसने भी वही बुद्ध वाली बात कही है बिल्कुल चार, चार्वाक ने कि जो अव्याकृत प्रश्न है, जिन प्रश्नों का कहीं उत्तर हो ही नहीं सकता कोई। जैसे हमने कहा कि हम बच्चों को समझाते हैं तो यही प्रश्न कहते हैं कि एक आदमी ने ये प्रश्न पूछा कि मेरा छोटा भाई 180 मील की रफ्तार से गाड़ी चलाता है, तो बताओ मेरी आयु क्या है। इस प्रश्न का कहीं उत्तर मिल ही नहीं सकता दुनिया के अंदर। तो चार्वाक ये कहते हैं कि वेद के जो प्रश्न हैं सारे वो इसी तरह के प्रश्न हैं। वेद ने ऐसे प्रश्न उठा दिए हैं लोगों को उलझना के लिए, इसलिए उन्होंने चार्वाक ने पहला शब्द प्रयोग प्रयोग किया कि लोगों को कंफ्यूजन करके उनका शोषण करने के लिए, खून चूसने के लिए ब्राह्मणों ने ये वेद बनाए हैं। ये धूर्त ब्राह्मणों की करतूत है वेद जो है। ऐसे प्रश्न उठा दो कि दुनिया उसको उलझी रहे, जवाब ही ना दे सके। तो इसलिए उन्होंने कहा कि इस वेद की चिंता मत करो, आप इस लोक तक सीमित रहो और कोशिश ये करो कि इस लोक को स्वर्ग बना दो, और स्वर्ग और नरक की चिंता मत करो, है स्वर्ग या नहीं है मैं क्या पता। अब मान लो मैं ये कहूँ जी मैं, मैं मेरी आयु नब्बे साल की हो गई, जिसके पास से भी चिट्ठी आती है नब्बे साल में ये लिखा होता है कि बड़े दुख का मामला है, पिताजी का स्वर्गवास हो गया। एक भी चिट्ठी ऐसी नहीं आई जिसमें लिखा हो कि पिताजी का नरकवास हो गया हो। तो क्या सारे पिताजी स्वर्ग में ही जाते हैं, नरक में कोई जाता ही नहीं? तो ये कहते हैं कि हमें क्या पता स्वर्ग में गया नरक में गया, हम इस दुनिया को ही स्वर्ग क्यों नहीं बना लेते। तो लोकायत उन्होंने कहा कि इस लोक को हैप्पीनेस बनाओ। यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्म भूतस्य देहस्य पुनरागमन कृता। उन्होंने कहा कि यावत जीवे सारी दुनिया को सुखी बनाने की कोशिश करो, मैं भी सुखी रहूं, मेरा पड़ोसी भी सुखी रहे, मेरा और भी सब। तो हैप्पीनेस को जितना इंक्रीज कर सकते हो करो, कोशिश करो। और उसके लिए ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत, अगर सुखी रहने के लिए घी पी करके सुखी रहते हैं तो चाहे कर्ज लो लेकिन घी ज़रूर पिलाओ सबको।
अब ये कहते हैं कि तूने अगर ये गड़ब काम किया तो नरक में जाना पड़ेगा। उसने कहा कोई नरक स्वर्ग नहीं है, ये दुनिया ही नरक है, यही स्वर्ग है। इसलिए चार्वाकों का साहित्य जब पढ़ोगे तो आपको बड़ा विचित्र साहित्य लगेगा। चार्वाक लिख रहे हैं कि ज़िंदगी भर तूने जीवन भर अपने पिता को भूखा मारा, तड़प तड़प के मर गया तेरा बाप जो है भूख के मारे। मरने के बाद तू गांव के 2000 आदमियों को भोजन करा रहा है, ये मृत्यु भोज है। तो ये पिता को जो तूने भूखा मारा उसकी बजाय ये 2000 लोगों को भोजन करने की बजाय अपने पिता को भोजन कराता तो ज़्यादा श्रेष्ठ होता। फिर उसने लिखा है कि पिता की पगड़ी आपने उछाली ज़िंदगी भर, आपने ऐसे कुकर्म करे कि आपके पिता की पगड़ी उछल रही है। जब पिता की मर गया तो आप पगड़ी की रस्म कर रहे हो, बड़ी पवित्र रस्म कर रहे हो, तो पगड़ी ज़िंदगी भर पगड़ी की उछाल, पगड़ी नहीं उछालूंगा पिता की, ये करता तो ज़्यादा श्रेष्ठ होता बजाय इसके कि पगड़ी कर रहा है। तो तो उन्होंने कहा इस लोक को समृद्ध बनाओ, लोक को पावन बनाओ, लोक के परे कुछ भी नहीं है। अब सारा दर्शन इसी पे खड़ा हुआ है उनका। अर्थ धर्मार्थ फलाय राज्याय नमः। वो कहते हैं अगर दुनिया के अंदर आपको धर्म और अर्थ का फल लेना है तो भगवान की बजाय राज्य की पूजा करो। अगर हमारा राज अच्छा है, हमारा राज्य जो है बढ़िया है, हमारा राज दृढ़ है, हमारे राज में कोई करप्शन नहीं है, तो अर्थ धर्मार्थ फलाए, तो राज में धर्म भी फैलेगा और पैसे की कमी भी, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी भी नहीं आएगी। और अगर हमारा राज कमज़ोर हो गया, हम मंदिरों में पूजा करते रहे, राज कमज़ोर हो गया, तो मोहम्मद गौरी आके लूट रहा है, कभी कोई लूट रहा है। तो इन्होंने कहा कि हमें क्या करना चाहिए, हमें ये करना चाहिए कि इस लोक में जो इस लोक का रक्षक है वो है राज्य, तो बजाय भगवान के राज्य की पूजा करो, इस राज्य को दृढ़ बनाओ, इसकी सेवा करो। अब इसके बारे में वैसे तो राधा कृष्णन ने और जगह से लिखा है, उन्होंने तो यज्ञ के बारे में लिखा है, लेकिन उसको इससे जोड़ सकते हैं हम। राधा कृष्णन कहते हैं कि हमारे यहाँ यज्ञ में ये कहा जाता है इदन नमम, हर आहुति के बाद कहा जाता है इदम इंद्राय स्वाहा, इदम इंद्राय इदन नमम। ये मैं आहुति अपने लिए नहीं दे रहा, ये इंद्र के लिए दे रहा हूँ। इदम अग्नये स्वाहा, इदम अग्नये इदन नमम, ये अग्नि देवता के लिए है, मेरे लिए नहीं है। तो राधा कृष्णन ने उसको वेद के मंत्र को नया ये किया है कि पहली आहुति इंद्र को दी जाती है।
इदम इंद्राय स्वाहा, इदम इंद्राय। और इंद्र कौन है? देवताओं का राजा है। तो कहते हैं आज जो ये टैक्स चोरी की समस्या चल रही है कि हम रिटर्न नहीं भर रहे, ये नहीं कर रहे, अगर हम वेद का पालन करें और वेद की आहुति हैं कि पहली आहुति इंद्र को दी जाएगी, तो हम ये करेंगे कि जो कुछ भी कमा के लाए हैं उसमें कहेंगे इसमें इतना हिस्सा राज्य का है, ये मैं राज्य को दे रहा हूँ, ये मेरे लिए निंदी है, तो टैक्स चोरी की प्रॉब्लम ही नहीं रहेगी। यज्ञ करो। तो कहते ये सारा, अब ये इसको दूसरे तरीके से कह रहे हैं, ये कह रहे हैं अर्थ धर्मार्थ फलाय राज्याय नमः। अगर आप ये चाहते हो कि इस दुनिया के अंदर प्रॉस्पेरिटी रहे, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, कहीं गरीबी ना रहे दुनिया के अंदर, और इसी तरह से चाहते हो कि लॉ एंड ऑर्डर बना रहे, तो भगवान की तरफ मत देखो, राज्याय नमः, राज्य की पूजा करो, राज्य को मजबूत बनाओ। तो चार्वाक जो है बहुत सिंपल दर्शन है उनका, कोई बड़ी बात नहीं कही उन्होंने। इसलिए उसको हम ये कहते हैं कि चार्वाक दर्शन तो दर्शन नहीं है, धूर्त लोग हैं, इस दुनिया के अंदर ये ऐश करना चाहते हैं, परलोक की परवाह नहीं करते। परलोक में क्या होगा, वो कहते हैं परलोक है ही नहीं।